क्या आप एक बिजनेसमैन हैं और आप सोच रहे हैं कि मेरे बिजनेस के लिए कौन सा प्लेटफॉर्म सही है, किस प्लेटफॉर्म को मैं चूज करूँ ताकि मेरा बिजनेस आगे बढ़ सके? तो इस वीडियो के आखिरी तक आप बने रहिएगा। आज मैं आपको बताऊंगी कि वह कौन से प्लेटफॉर्म है, किस बिजनेस के लिए जरूरी है। जी हाँ, मेरा नाम preeti varma है और मैं Digital Srot की रचयिता हूँ। मैं एक web development expert हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी कि आपके बिजनेस के लिए कौन सा प्लेटफॉर्म जरूरी है और किस प्लेटफॉर्म पे आपको क्या करना चाहिए। तो मैं अपना स्क्रीन शेयर करती हूँ ताकि आपके साथ आपको स्टेप बाय स्टेप बता सकूं कि वह कौन से प्लेटफॉर्म आप अपने बिजनेस के लिए चूज कर सकते हैं। तो आप मेरा स्क्रीन देख पा रहे हैं। यहाँ पे मैं आपको बताऊंगी कुछ स्टेप है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है, उसे आप अपना फॉलो करके आप अपने बिजनेस के अकॉर्डिंग प्लेटफॉर्म चूज कर सकते हैं और अपने बिजनेस को बढ़ा सकते हैं। तो सबसे पहले सबसे पहले आपको आइडेंटिफाई करना होगा कि आपका ऑडियंस क्या है। आपका ऑडियंस के लिए तीन स्टेप है, जो कि सबसे पहले आपको टारगेट ऑडियंस को डिफाइन करना पड़ेगा कि कौन है मेरे बिजनेस का टारगेट ऑडियंस। तो यह आपको सबसे पहले डिफाइन कि कौन सा आपका आपका ऑडियंस क्या खरीदता है। दूसरे नंबर पे आता है अगर वह यंगर है, अगर आपका बिजनेस में यंगर लोगों के लिए कुछ भी, तो वह एक्टिव कहाँ रहते हैं, वह Instagram और TikTok पे एक्टिव रहते हैं। तो अगर आप यंगेस्ट के लिए कर रहे हैं तो आपको Instagram और TikTok प्लेटफॉर्म को चूज करना पड़ेगा। और तीसरा, अगर आप प्रोफेशनल के लिए कर रहे हैं तो आपको LinkedIn पे एंगेज होना पड़ेगा। तो यह तीन है जो कि आप अपने ऑडियंस को पहले आइडेंटिफाई कीजिए, फिर आप आगे बढ़िए। तो आपको पहले टारगेट ऑडियंस करना पड़ेगा कि आपको कौन सा ऑडियंस है, वह ऑडियंस आपका कहाँ समय ज्यादा बिताता है। अगर वह यंगर है तो वह Instagram पे, आजकल आजकल के यंगर Instagram पे ज्यादा से ज्यादा समय बिताते हैं। और अगर वह प्रोफेशनल है तो LinkedIn पे वह अपना समय बिताते हैं। दूसरे नंबर पे आता है focus your industry specific platform. आपको अपने इंडस्ट्री के अकॉर्डिंग फोकस करना पड़ेगा। इसमें दो चीजों को आपको ध्यान में रखना। अगर आप ई कॉमर्स से रिलेटेड काम करते हैं, अगर आप अपना ऑनलाइन जैसे कि आपका दुकान है, तो उस उसके लिए आपको Instagram, फेसबुक और पिंटरेस्ट पे आपको अपना इंगेजमेंट, अपना फोकस बढ़ाना पड़ेगा। और दूसरे नंबर पे अगर आप बी टू बी से हैं तो आपको LinkedIn को यूज करना पड़ेगा। तो आप ई कॉमर्स में हैं तो आपको Instagram, फेसबुक और पिन, पिन, पिनेट स्टार करना पड़ेगा और बी टू बी आपको LinkedIn में सहायता करे, LinkedIn आपको बी टू बी के लिए सहायता करेगा। तीसरे नंबर पे आता है match the platform with content type. किस प्लेटफॉर्म पे आपको कौन सा कंटेंट डालना चाहिए। तो इसमें दो स्टेप है। पहला, अगर आप Instagram या TikTok पे आप कर रहे हैं तो आपको फोटो, शॉर्ट्स और वीडियो डाल सकते हैं, आप यूट्यूब पे भी डाल सकते हैं। और दूसरे नंबर पे है कि आप लॉन्ग फॉर्म कंटेंट डाल सकते हैं, जैसे ब्लॉग और आर्टिकल लिख सकते हैं LinkedIn पे, फेसबुक पे, आप अपने वेबसाइट पे कर सकते हैं। तो यह आपका कंटेंट, अगर आप Instagram पर TikTok पे कर रहे हैं तो आपको फोटो और शॉर्ट्स वीडियो आपको डालना चाहिए। और अगर आप अपना LinkedIn, फेसबुक और वेबसाइट के माध्यम से कर रहे हैं तो आपको ब्लॉग और आर्टिकल लिखना पड़ेगा। तो यह आपको कंटेंट के टाइप आपको डिसाइड करना पड़ेगा। चार नंबर पे आता है पेड और ऑर्गेनिक रीच। पेड और ऑर्गेनिक रीच होता क्या है? पेड यानी कि आपको पैसे खर्च करके आप कस्टमर तक पहुंचेंगे और ऑर्गेनिक यानी कि बिना पैसे खर्च किए। तो पैसे खर्च करके आप पेड के लिए आप फेसबुक और Instagram ऐड कर सकते हैं, जिससे आप अपने ज्यादा से ज्यादा ऑडियंस तक टारगेट कर सकते हैं। और अगर आप ऑर्गेनिक कर रहे हैं तो आप Instagram पे रील डाल सकते हैं, जिससे आप ज्यादा से ज्यादा लोगों तक जा सके, क्योंकि Instagram पे बहुत सारे लोग हैं जो कि रील देखते हैं, तो आप अपना ऑर्गेनिक वहां से कर सकते हैं बिना पैसा खर्च किए। और आप अगर पेड कर, आपको इन दोनों के लिए अगर आप पेड कर रहे हैं तो आपका अपना बजट देखना पड़ेगा कि बजट मेरा कितना है ताकि मैं पेड कर एडवर्टाइज कर सकूं, और नहीं तो ऑर्गेनिक आप कीजिए। तो यह पेड और ऑर्गेनिक रीच का हो गया। पांच नंबर पे आता है don't observe yourself, over over extend yourself. इसमें तीन है। पहला, आपको avoid trying to be every platform. आपको हर एक प्लेटफॉर्म पे जाने की जरूरत नहीं है, आप इसको अवॉइड कीजिए, क्योंकि आप हर प्लेटफॉर्म पे जाइएगा तो वह आपके लिए सुटेबल नहीं है।
आपके बिजनेस के अकॉर्डिंग आपको प्लेटफॉर्म चूज करना पड़ेगा, जो कि मैं आपको पहले यहाँ पे बता चुकी हूँ कि आपके industry के अनुसार आप कौन सा प्लेटफॉर्म चूज कर सकते हैं। दूसरे नंबर पे आता है, आपको दो से तीन प्लेटफॉर्म पे ही फोकस करना पड़ेगा, ताकि आपके जहाँ ऑडियंस है वहीं पे आप फोकस कीजिए। और तीन नंबर पे आता है कि आपको क्वालिटी और क्वालिटी आपका कंटेंट का अच्छा होना चाहिए। आपका क्वालिटी और क्वांटिटी, आप भले एक वीडियो एक रील वीकली डाले, लेकिन वह हाई क्वालिटी का होना चाहिए, वह अच्छा होना चाहिए, ताकि लोग इंगेज हो सके आपके उस पोस्ट से। तो इस तरह से आप अपने सबसे पहले अपने बिजनेस के लिए ऑडियंस आइडेंटिफाई कीजिए, फिर आप अपने फोकस कीजिए आप अपने industry के प्लेटफॉर्म पे, फिर आप प्लेटफॉर्म के अनुसार आप कंटेंट बनाइए। आप पेड और ऑर्गेनिक दोनों कर सकते हैं। आप ओवर एक्सटेंडेड अपने आप को मत कीजिए, हर एक प्लेटफॉर्म पे अपने आप को कभी भी मत लेके जाइए दो से, क्योंकि आप अगर ज्यादा से ज्यादा प्लेटफॉर्म पे अपने आप को लेके जा रहे हैं, यूज कर रहे हैं, तो उससे आपको बेनिफिट नहीं होगा। तो यह जो पांच स्टेप है, इसे आप अपने बिजनेस के लिए फॉलो कर सकते हैं, इस प्लेटफॉर्म को फॉलो कर सकते हैं और आप अपने बिजनेस में ग्रो कर सकते हैं। तो आज आप जाने कि आपके बिजनेस के लिए कौन सा प्लेटफॉर्म किस तरह से आप यूज कर सकते हैं ताकि आपका बिजनेस ग्रो हो सके। आपको यह वीडियो कैसा लगा comment में जरूर बताइएगा, और भी कुछ जानकारी चाहिए तो comment में मुझसे पूछ सकते हैं। मैं आपका comment में आपका पर्सनली जवाब देती हूँ और दूंगी। इस तरह की और भी जानकारी मैं लेकर आती हूँ और आती रहूंगी। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए, ताकि जो भी मैं नया नोटि वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पास आए और आप उसे देख सकें। लाइक कीजिए और शेयर कीजिए ताकि जो लोग इसके बारे में नहीं जानते हैं वह भी जान सके और इसका बेनिफिट उठा सके। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।